आज हम पढ़ेंगे फ्यूल्स के बारे में। The invention of the wheel was great event in our history. जैसे व्हील का इन्वेंशन हुआ था, व्हील मतलब पहिए का जब आविष्कार हुआ था तो ये बहुत बड़ा इवेंट था हिस्ट्री में। Carts which move on wheels were developed in the beginning. अब धीरे धीरे वो कार्ट्स बनाई गई, वो गाड़ियाँ बनाई गई जो पहियों के द्वारा चलाई जाती थी। They were developed in the beginning, they were pulled by a man. उस समय इनको कौन खींचता था? आदमी लोग खींचते थे और बाद में इनसे एनिमल्स के द्वारा खींचा जाता था। जैसे तुमने बैलगाड़ी देखा होगा तो उसको कौन खींचता है? बैल आगे लगे रहते और पीछे गाड़ी बनी रहती है और वो बैलों के द्वारा खींची जाती है। या हॉर्स कार्ट तुमने तांगा देखा होगा, वो घोड़े के द्वारा खींचा जाता है। This means of transport has continued with little change over a thousand of year. हजारों सालों तक इसी तरीके से ट्रांसपोर्ट चलता रहा, बट धीरे धीरे एनिमल तुम्हें पता है धीरे धीरे ही यानी कि उस गाड़ी को चला पाएँगे, या जो मेन भी अगर अगर उसको खींचेगा तो वो धीरे धीरे खींच पाएगा। धीरे धीरे क्या होने लगा, फ्यूल का आविष्कार होने लगा। फ्यूल मतलब ऐसी चीज डाली जाए ताकि उसमें ऐसा इंजन बनाया जाए गाड़ियों में ताकि वो गाड़ी क्या हो, तेजी से चल पाए। The next step in the progress in transport came with the invention ways use of steam due to the development of technology. अब जब ये पहिए वाली गाड़ी बन चुकी थी, अब उसको चलाने के लिए स्टीम इंजन का डेवलपमेंट हुआ था। जेम्स वॉट ने किया था स्टीम इंजन इन्वेंट। अब उस स्टीम इंजन से वो ट्रांसपोर्ट जो था प्रोग्रेस में आया, थोड़ा सा तेज गाड़ियाँ चलने लगी। Today it has become extremely easy to travel from one place to another a great speed. अब तुम्हें पता है आजकल तो हम एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए बहुत तेज स्पीड से भी हम एक जगह से दूसरी जगह पे पहुँच सकते हैं। जैसे अगर मुझे बहुत जल्दी जाना है तो मैं एरोप्लेन में बैठूँगी ताकि मैं एक घंटे के अंदर ही या कुछ थोड़े समय के अंदर ही मैं एक जगह से दूसरे जगह पर पहुँच जाऊँ। Fuel is the source of energy. Fuel क्या था? एक सोर्स ऑफ एनर्जी था व्हीकल्स के लिए। जो भी व्हीकल आप यूज कर रहे हो, जैसे अगर आप स्कूटर यूज कर रहे हो, साइकिल से जाओगे तो ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि मैन पावर यूज होता है उसके अंदर। और अगर हम किसी स्कूटर से जा रहे हैं तो उसमें क्या यूज होगा, पेट्रोल यूज होगा, तो वो थोड़ी सी गाड़ी क्या चलेगी, थोड़ा फास्ट चलेगी। Any material that is burn to obtain energy is called fuel. ये डिफाइन तुम्हें याद करनी है। एनी मटेरियल, ऐसा मटेरियल जिसको जलाने से हमें एनर्जी मिलती है उसे हम क्या कहते हैं, फ्यूल कहते हैं। The process by which this fuel is converted into energy is called combustion. अब वो प्रोसेस जिससे फ्यूल को हम एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं उसका, उसको हम क्या कहेंगे, उस प्रोसेस को combustion. Vehicles mainly run on two kinds of fuels. अब दो काइंड्स ऑफ फ्यूल्स होते हैं, एक तो होते हैं फॉसिल फ्यूल्स और एक होते हैं अल्टरनेट फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे हम। Fossil fuels are remains of the animals and plants which were buried underground the millions years ago. Over the over time the remains decompose and took the form of fossil fuels.
लाखों करोड़ों साल पहले कुछ एनिमल्स, कुछ प्लांट्स जो अंडरग्राउंड बरेड हो गए थे, दफन हो गए थे, धीरे धीरे ओवर टाइम ऑफ रिमेंस का मतलब समय के चलते वो डीकम्पोज हो गए। जितनी भी ऑर्गेनिक चीजें होती हैं वो सारी क्या होती है, डीकम्पोज। डीकम्पोज का मतलब सड़ना होता है। जैसे अगर कोई एनिमल मर जाए या, या कोई प्लांट होता है मर जाए तो वो क्या सड़ना शुरू हो जाएगा, ब्लैक कलर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। तो वो डीकम्पोज होके और वो क्या बनाते थे, फॉसिल फ्यूल बना देते हैं। अब फॉसिल फ्यूल कौन से होते हैं, coal, petroleum, natural gas are the different fossil fuels. These fuels are available in limited quantity. अब कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस ये क्या है, लिमिटेड है। तो एक बार अगर हमने इसको खत्म कर दिया तो ये दोबारा क्रिएट होने में बहुत करोड़ों साल लगाए, लग जाते हैं इनको बनाने में। तो इसलिए इनको नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहा जाता है कि इसको बनाना बड़ा मुश्किल होता है, बहुत लंबा समय लगता है, तो इसीलिए इनको non renewable resources. Soil is form from the rocks. Soil जो होती है वो रॉक्स के द्वारा बनती है। जैसे रॉक्स के ऊपर जब वेदरिंग होती है, वेदरिंग का मतलब ये होता है कि जैसे ही टेम्परेचर, गर्मी हुई, टेम्परेचर बढ़ जाता है तो जो रॉक्स होती है वो एक्सपांड हो जाती है, फैल जाती है और फिर उसके बाद बारिश होती है, बारिश होने से वो ठंडी हो जाएँगी तो फिर से सिकुड़ जाएँगी। अब सिकुड़ने और फैलने की वजह से वो क्या रॉक्स जो होती है वो टूटना शुरू हो जाती है। धीरे धीरे वो छोटे प-, प-, छोटे पत्थरों में बदल जाएगी, पत्थरों से वो धीरे धीरे घिसते घिसते रिवर्स के साथ जाते जाते वो मिट्टी में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये वाली प्रोसेस बहुत ज्यादा लंबी होती है, बहुत हजारों करोड़ों साल लग जाते हैं इसको इस तरीके से बनने में। तो ये सारे क्या होते हैं, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं। अब mineral is a natural non living substance. Minerals क्या होते हैं, नॉन लिविंग सब्सटेंस होते हैं। अब मिनरल्स में भी मेटेलिक और नॉन मेटेलिक। अब मिनरल्स मेटेलिक भी हो सकते हैं और नॉन मेटेलिक भी हो सकते हैं। मेटेलिक का मतलब होता है उसके अंदर से मेटल निकलती है, मेटल जैसे, अ, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, आयरन हो गया, वो सब किसमें से निकलता है, मिनरल्स में से ही निकलता है। जो पत-, अ, धरती के नीचे जो माइंस वगैरह खोदी जाती है उनमें से निकाला जाता है। कुछ होते हैं non metallic. Non metallic minerals का मतलब रेत वगैरह, ये सारे क्या कहलाते हैं, नॉन मेटेलिक मिनरल्स कहलाते हैं। मैनी रॉक्स है minerals from which useful metals are extracted call the ores. जो ऐसी रॉक्स होती है जिनमें से मिनरल्स निकाले जाते हैं, उसमें से यूजफुल मेटल्स निकाली जाती है, उसको हम कहते हैं ores. Ores are dug out of the earth through the pits and tunnel dug into the earth is called mines. अब ये जो ओर्स होते हैं वो कहाँ से निकाले जाते हैं, अर्थ के इनसाइड से, धरती के अंदर से निकाले जाते हैं। वहाँ पे पिट्स, बड़े-बड़े गड्ढे खोदे जाते हैं, टनल्स खोदी जाती है, तब जाके उनमें से ओर्स निकलते हैं, उन ओर्स में से मेटल को अलग कर दिया जाता है। Iron, zinc, aluminium, copper, nickel, gold, silver and platinum are some common metals. ये सब क्या है? मेटल्स के नेम है, जिनको मेटेलिक मिनरल्स कहा जाता है। These are use to make utensil, machines and aeroplanes and jewellery. अब ये मेटल क्या काम आती है? यूटेंसिल यानी बर्तन बनाने के, मशीन्स बनाने के, एरोप्लेन बनाने के काम आती है। All minerals are non metals, सारे मिनरल्स नॉन मेटल्स होते हैं। These are useful non metallic minerals. अब कुछ नॉन मेटेलिक मिनरल्स भी होते हैं, जैसे को, कोल हो गया, सॉल्ट हो गया, माइका हो गया, जिप्सम हो गया या सैंड हो गया, ये सारे क्या है? नॉन मेटेलिक मिनरल्स हैं। अब हम कोल के बारे में पढ़ेंगे के बारे में पढ़ेंगे। Coal is the one of most valuable minerals है। Coal use for cooking, for heating homes and buildings. Cooking के लिए कोल को यूज किया जाता है या हीटिंग के लिए, घरों को, बिल्डिंग्स को गर्म करने के लिए, हीट देने के लिए भी कोयले का उपयोग किया जाता है। For producing electricity, electricity produce करने के लिए भी कोयले का यूज किया जाता है। In the industries to fire furnaces, जो फर्नेसेस होती है, बड़ी बड़ी भट्टियां होती है, उसमें आग जलाने के लिए भी कोयले का उपयोग किया जाता है। It is also use to run steam engine and factories. पहले जमाने में तुम्हें पता होगा ट्रेन भी कोयले से चलाई जाती थी, वो कोयले से वो आग जलती थी और वो पानी स्टीम में बदलता था और इस तरीके से इंजन्स चलाए जाते थे। और फैक्ट्रीज में भी कोयला यूज किया जाता है। In India the main coal mining areas are Jharkhand. Mainly India में जो कोयला निकाला जाता है वो किस प्लेस पे निकाला जाता है? झारखंड, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ में। The important coal mining centre are Jharia, Raniganj, Dhanbad, Bokaro, Korba and Neyveli. ये जो इम्पोर्टेंट कोल माइनिंग सेंटर यानी कि यहाँ पे कोयले की खाने हैं, जायरा में, रंग रानीगंज में, धनबाद, बोकारो, यहाँ पे बहुत सारी कोयले की खान है जहाँ से कोयला निकाला जाता है। Many years ago coal was used by a steam engine to pull a train. बहुत साल पहले मैंने तुम्हें बताया कि स्टीम इंजन यूज किया जाता था और उसमें कोयला यूज किया जाता था। Steam engine have now been replaced by the diesel and electric engine. आजकल तो ये स्टीम इंजन नहीं चलते हैं, आजकल डीजल इंजन और इलेक्ट्रिक इंजन चलाए जाते हैं। This has increase the speed of the train. इससे क्या हो गया, जो ट्रेन की स्पीड है वो बढ़ गई है। पहले कोयले और स्टीम से जो ट्रेनें चलती थी तो वो थोड़ी सी कम स्पीड में चलती थी। अब हम पढ़ेंगे पेट्रोलियम के बारे में। Is the cost of petrol and diesel same in all countries of the world, why? जो पेट्रोल और डीजल है उसमें यानी कि जो कॉस्ट ऑफ पेट्रोलियम है और कॉस्ट ऑफ डीजल है वो लगभग क्या रहती है, थोड़ी सेम रहती है, थोड़ा बहुत डिफरेंसेस होते हैं। Petroleum is a crude और अनरिफाइंड ऑयल। पेट्रोलियम जो होता है वो क्रूड होता है। क्रूड का मतलब इसके अंदर बहुत सारी इम्प्योरिटीज अभी मिक्स होती है, इसको अलग किया जाता है। It is very valuable, तुम्हें पता ही है ये बहुत ज्यादा वैल्यूबल है, इसीलिए पेट्रोलियम को ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है। It is very expensive resources. तुम्हें पता है ये बहुत ज़्यादा महँगा होता है। तुम्हें पता है अभी पेट्रोल का रेट क्या चल रहा है, 110 115 के बीच में चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा महँगा होता है। It is black in colour and it's crude form. Crude form का मतलब ये बड़ा यानी वो लिक्विड सा जिसके अंदर अभी इम्प्योरिटीज बहुत सारी मिक्स होती है, इसको ब्लैक गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। आफ्टर it is refined, क्योंकि ये क्रूड होता है, क्रूड मतलब इसके अंदर बहुत सारी इम्प्योरिटीज मिक्स होती है, तो इसको रिफाइन किया जाता है यानी कि साफ किया जाता है। In huge refineries different kinds of fuel such as petrol, diesel, kerosene etcetera are produced. It is found deep inside the earth. अब जब ये अर्थ के अंदर से निकाला जाता है तो इसके अंदर बहुत सारी चीजें मिक्स होती है, वो अलग-अलग टेम्परेचर पे इनको अलग किया जाता है। अब वो अलग करने के लिए जो रिफाइनरीज बनती है जहाँ पे इसको रिफाइन किया जाता है पेट्रोलियम को, और इसमें से पेट्रोल को अलग किया जाता है, डीजल को अलग किया जाता है, केरोसिन को अलग किया जाता है। Wells are drill deep to reach the oil found beneath the ground. बहुत बड़े-बड़े कुएँ खोदे जाते हैं ताकि हम धरती के अंदर से ऑयल को निकाल पाए। An area with many oil wells is called the oil field. जहाँ पे बहुत सारा ऑयल निकलता है, जहाँ गड्ढा खोदे वहाँ पे ऑयल निकलना शुरू हो जाए तो उस एरिया को ऑयल फील्ड कहा जाता है। The main oil producing centres in India are Bombay High, Digboi, Ankleshwar, Cambay and Sibsagar. यहाँ पे इंडिया के अंदर बॉम्बे में और डिगबोई में, अंकलेश्वर में, कैम्बे में और सिपसागर में ऑयल निकाला जाता है। India also has many oil refineries. India में बहुत सारी रिफाइनरीज हैं। Here crude minerals oil is refined to produce petrol, diesel, kerosene. और इसको रिफाइन करके क्या-क्या निकाला जाता है? पेट्रोल, डीजल और केरोसिन को अलग किया जाता है। पेट्रोल के यूज तो तुम्हें बताइए कहाँ कहाँ यूज होता है, कार, बसेस, स्कूटर, शिप में यूज होता है। Petroleum is produce from the remains of dead plants and animal living in the sea. Petroleum भी कैसे प्रोड्यूस होता है, मैंने बताया इससे पहले फॉसिल फ्यूल के बारे में कि प्लांट्स और एनिमल जब नीचे धरती के नीचे या समुद्रों में डूब के मर जाते थे और अंदर दफन हो जाते थे तो धीरे धीरे वो डीकम्पोज होके पेट्रोल में बदल जाते थे। Apart from the ordinary petrol under unleaded petrol which does not have poisonous lead, it is also available. कुछ पेट्रोल ऐसा होता है जिसके अंदर लीड मिक्स होता है। लीड एक तरीके की मेटल होती है, उसकी वजह से जो इंजन वगैरह होते हैं वो उस पेट्रोल को यूज करने से खराब हो जाते हैं। बट कुछ जो अनलीड वाले पेट्रोल होते हैं जिसमें लीड नहीं मिक्स होता है तो वो बहुत ज़्यादा अच्छे पेट्रोल, उसको बहुत ज़्यादा अच्छा पेट्रोल माना जाता है जिससे इंजन वगैरह खराब नहीं होते। Diesel is used as a fuel in heavy vehicle such as truck, tractors, ships, buses, railway engine and motor boats. और जो भारी व्हीकल्स होते हैं ना, हैवी व्हीकल्स, जैसे ट्रक हो गया, ट्रैक्टर हो गया, उनको चलाने के लिए डीजल की जरूरत पड़ती है। जो नॉर्मल आप व्हीकल चलाओगे उसके लिए आपको पेट्रोल की जरूरत पड़ेगी, बट जो हैवी व्हीकल्स होते हैं उनको चलाने के लिए डीजल की जरूरत पड़ती है। It has more pulling power as fuel than the petrol. इसमें बहुत पावर ज्यादा होता है खींचने का, इसीलिए इन भारी चीजों में, भारी व्हीकल्स में डीजल का यूज किया जाता है।
However diesel engine are more expensive and heavier than the petrol engine. तो इसलिए जो डीजल वाले जो इंजन बनाए जाते हैं वो बहुत ज़्यादा महँगे होते हैं। अगर डीजल वाली गाड़ी लोगे तो वो महँगी पड़ेगी और जो पेट्रोल इंजन वाली गाड़ी होती है वो थोड़ी सी सस्ती होती है। Diesel is also use to power water lifting pumps and generator. Diesel का जनरेटर में और जो पंप में से पानी निकाला जाता है तो वहाँ भी डीजल का ही उपयोग किया जाता है, क्योंकि डीजल क्या होता है बहुत ज़्यादा इसमें पुलिंग पावर जो होता है बहुत ज़्यादा होता है। Natural gas it is found along with the petroleum. Petroleum के साथ नेचुरल गैस भी निकाली जाती है। It can be used as LPG. LPG liquid petroleum gas होती है जो कि हम घरों में यूज करते हैं। लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस इसका फुल फॉर्म है। और दूसरा सीएनजी गैस निकलती है। आजकल तुमने ग्रीन कलर के ऑटो देखे होंगे, उसमें सीएनजी गैस यूज की जाती है। कंप्रेस नेचुरल गैस कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म जो होता है वो कंप्रेस नेचुरल गैस होता है। एलपीजी को हम कुकिंग के लिए यूज करते हैं और सीएनजी को हम व्हीकल्स के लिए यूज करते हैं। इससे लेस पॉल्यूशन होता है। It means इससे कोई धुआँ वगैरह नहीं निकलता। जैसे तुमने पेट्रोल और डीजल से चलने वाली गाड़ियों से धुआँ निकलते हुए देखा होगा, तो वो पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं। और ये जो सीएनजी और एलपीजी होते हैं ये जलने में लेस पॉल्यूटेड होते हैं, यानी इनसे पॉल्यूशन बहुत कम होता है। अब कुछ रिन्यूएबल फ्यूल्स के बारे में पढ़ेंगे। रिन्यूएबल जिनको हम खुद बना सकते हैं, वापस से अगर एक बार खत्म हो जाए तो हम फिर से बना सकते हैं। जैसे some renewable fuels are solar energy. अब देखो सूरज का उगना और सूरज का डूबना कभी भी बंद नहीं हो सकता है। सूरज आएगा तो it means हम सोलार एनर्जी उसमें से बना सकते हैं। हाइडल एनर्जी जो कि पानी से बनाई जाती है, पानी भी तुम्हें पता है वाटर साइकिल चलता रहता है, पानी इवेपोरेट होगा फिर वापस से धरती पर बारिश के फॉर्म में आएगा ही आएगा, तो पानी भी खत्म होना इम्पॉसिबल है। विंड एनर्जी, विंड भी कभी खत्म नहीं हो सकती है, तो उसकी एनर्जी को यूज करके भी हम फ्यूल्स बना सकते हैं। टाइडल एनर्जी, जो टाइड्स आते हैं समुद्रों में, हाई टाइड्स और लो टाइड्स आते हैं, तो वो सारी चीजें रिन्यूएबल फ्यूल्स होती है जिनको हम फिर से रिन्यू कर सकते हैं। We must conserve non renewable resources of energy, use renewable resources whenever we can. जहाँ तक हो सके हमें नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज को बचाना चाहिए और जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज है उनको यूज करना चाहिए। Biofuels are liquid fuels which are divided from waste plant and animals matter. जो बायोफ्यूल्स होते हैं वो एनिमल वेस्ट से, यानी जो एनिमल का जो वेस्ट होता है गोबर वगैरह, वो बायोफ्यूल का, बायोफ्यूल का एक गुड एग्जाम्पल है जिससे हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि जो ये फ्यूल है ये रिन्यूएबल है, ये हमें हर दिन मिल सकता है, तो इसीलिए हमें ज़्यादातर इन्हीं फ्यूल्स को यूज़ करना चाहिए जो कि रिन्यूएबल होने चाहिए। Since long air pollution started affected the earth atmosphere and our homes. तुम्हें पता ही है एयर पॉल्यूशन की वजह से अर्थ पे, अर्थ के एटमॉस्फेयर पे कितना प्रभाव पड़ा है और कितना हमारे घरों पे प्रभाव पड़ा है।
The situation started to become worse with the beginning of industrial revolution. जैसे जैसे इंडस्ट्रियाँ बनना शुरू हुई थी, इंडस्ट्रीज आना शुरू हुई, तो पॉल्यूशन के जो रेट है वो भी बढ़ता जा रहा है। This is because most fuel make the air dirty. अब जो भी फ्यूल, अब कोई भी इंडस्ट्री होगी अगर उसको चलाना है तो फ्यूल तो यूज होगा ही होगा, तो उसमें से धुआँ वगैरह भी निकलेगा, उस धुएँ से एयर क्या हो जाती है, डर्टी हो जाती है। Air pollution causes health problems, हमें भी बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम हो जा, हो सकती है एयर पॉल्यूशन की वजह से। एयर पॉल्यूशन की वजह से ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स हो सकती है, लोगों को अस्थमा हो जाता है। तो ये वाली जो गैसेस वगैरह जो होती है ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है हमारी एयर के लिए। अब हमें एनर्जी को कैसे कंजर्व करना चाहिए, कैसे बचाना चाहिए, तुम्हें पता ही है कि कुछ ऐसे रिसोर्सेज हैं जो कि नॉन रिन्यूएबल है, इनको हम नहीं बना सकते हैं, तो उनको हमें सेव करना चाहिए। जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट अगर हम यूज़ करें तो पेट्रोल को हम क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं, क्योंकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में क्या होगा, एक साथ बहुत सारे लोग बैठ के जाते हैं तो पेट्रोल की उतनी बचत हो जाती है। दूसरा, switching off lights, fans and electrical appliances when non it not in use. अगर आप लाइटें अगर हमारे घर की या पंखे कुछ फालतू जल रहे हो तो उन्हें हमें स्विच ऑफ कर देना चाहिए। Turning off water taps after use, पानी का नल अगर खुला हुआ है तो उसे जल्दी से बंद कर देना चाहिए। Using more public transport than the personal vehicle, personal vehicle की जगह हमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करना चाहिए। और आजकल तो लाइटों में सी एफ एल और एल ई डी आ गई है जो कि इलेक्ट्रिसिटी कम कंज्यूम करती है और, अ, एनवायरनमेंट फ्रेंडली होती है, तो इसीलिए हमें उसी फ्यूल को यूज़ करना चाहिए जो एनवायरनमेंट को, अ, हेल्प कर पाए, एनवायरनमेंट को पॉल्यूट नहीं कर पाए। तो इस तरीके के हमें व्हीकल्स वगैरह यूज़ करने चाहिए। आजकल तो तुम्हें पता है इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाले मोटर, अ, और व्हीकल्स आ गए हैं, तो हमें उनको यूज़ करना चाहिए ताकि हम पेट्रोल की बचत कर पाएँ। Delhi and Kolkata metro rail networks use electricity as a fuel. अब दिल्ली और कोलकाता में जो मेट्रो रेल चलती है वो किससे चलती है, इलेक्ट्रिसिटी से ही चलती है, तो हमें मेट्रो का यूज़ करना चाहिए ताकि हम पेट्रोल को सेव कर पाएँ।